हलो दोस्तो दोस्तो आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक ऐसी देश की सैर पर जहां इनसान से जादा जानवर रहते हैं इस देश में एक ऐसी भी प्रतियोगिता होती है जिसमें कौक्रोचों के बीच रेस लगाई जाती है साथ ही इस देश में एक ऐसी भी जील है जिसका रंग गुलाबी होता है आप ये जानकर यकीन नहीं करोगे इस देश में सबसे जादा उट और भेड का मांस एक्सपोर्ट किया जाता है तो चलिए दोस्तों इतने दिल्चस्प देश की सेर्टों बनती है आज के इस खुबसूरा सफर में हम है आपके साथ और ये सफर जा रहा है आस्ट्रेलिया की ओर नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Plex Explore टीवी पर जल्दी से कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जो बेहदी खुबसूरत है अगर बात करें पॉपिलेशन की तो इसे देश की कुल पॉपिलेशन करीब 2.57 करोड जो भारत के मुकाबले बहुत कम है उस्ट्रेलिया में बोली जाने वाली लांगवेज इंगलिश है जो सबसे जाधा बोली जाती है और देश की करनसी ऑस्ट्रेलियन जॉलर है आपको बता देए कि ऑस्ट्रेलिया में 43.9 परसेंट लोग इसाई धर्म को मांते है और 3.2 परसेंट लोग इस्लाम धर्म को साथ ही 2.7% लोग हिंदु धर्म को भी मानते हैं और 2.7% ही लोग बौध धर्म का पालन करते हैं दोस्तों आस्ट्रेलिया को दा लान्ड आफ बीचिस के नाम से भी जाना जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आप इन बीचिस पर गूमने निकलेंगे तो आपको 27 साल से भी जादा समय लग जाएगा इस देश के सारे बीचिस को देखने में क्योंकि यहां लगभग 11,761 से भी जादा समुद्र तट है यह समुद्र तट इतने बड़े हैं जिसे देखकर आप चौक जाएंगे यहां के बीचिस दुनिया में सबसे खुब सूरत है जहां बात तो वाटर स्पोर्ट्स की हो तो आस्ट्रेलिया का नाम आना तो लाजमी है वाटर स्पोर्ट्स के मामले में यहां पर एक से बढ़कर एक अक्टिविटीज होती है ग्रेंड वेरियर रीफ यह दुनिया की सबसे बड़ी मुंगा चटान है जो आस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर फ्रिशांत महासागर में स्थित है यह चटान 1250 मील से जादा लंबी है और 37 से 155 मील चौड़ी यह चटान इतनी बड़ी है कि अंतरिक्ष से भी दिखाई देती है वैसे दोस्तों आपको बता दें कि इस देश में इंसान कम और जानवर जादा है जानकर हैनानी होगी कि अस्ट्रेलिया में 2.5 करोड लोग रहते हैं और तकरीबन 15 करोड भेड साथ ही देश में कंगारू की संख्या भी इंसानों से जादा है यह बास सुनकर आपको डर लगेगा लेकिन इस देश में ही दुनिया के सबसे जादा जहरीले साब भी पाये जाते हैं दोस्तों आपको बता देए कि AUस्टेलिया में सुजरलेंड के मुकाबले कहीं जादा स्नौफफॉल होती है ऑस्टेलिया का 자신न अल्पस एक पहाडी एरिया है जहां सुजर prise लेंड से जादा ज्सडा सनौफॉल होती 14 सेकेंड में 1.18 लीटर बियर पी कर वर्ड रिकॉर्ड बनाए था दोस्तों ये बास सुनकर आप अपने कानों पर विश्वास नहीं करेंगे लिकिन ये सर्च है कि आस्ट्रेलिया के लोग उट और भेड का मांस खाते हैं सबसे जादा उट और भेड का मांस साओधी अरम में एक्सपोर्ट किया जाता है दोस्तों आस्ट्रेलिया में एक ऐसी जील है जिसका रंग पिंक है यानि की गुलाबी इस जील का नाम है पिंक हिलर लेक आज तक इसका पता कोई नहीं लगा पाया कि जील का रंग गुलाबी क्यों है लेकिन जिस भी कारण से ये गुलाबी है लगती रहा सुन्दर है क्योंकि इस जील को देखने के लिए दूर दूर से टूरिस्स जो आते है आपको जानकर हैरानी होगी कि अस्ट्रेलिया में कॉक्रोच की बीच रेसिंग होती है और इस कॉक्रोच की रेस में लोग सट्टा भी लगाते है जिसका कॉक्रोच जीता वो बाला बाल अगर बात करते हैं ऐस्ट्रेलिया फूट की तो खाने के बाद आप अपनी उगलिया चाट जाएंगे दोस्तो जिससे आप इसका स्वात कभी नहीं भूल पाएंगे दोस्तो ये है चिकन मार्बी की आना दोस्तो मीट लवर्स के लिए उस्ट्रेलिया में बहुती शानदार डिश मिलती है अगर आपने इस डिश को एक बार खा लिया तो बार बार इसे चाहेंगे ये उस्ट्रेलिया में सबसे पॉपलर डिश में से एक है जो आपको लगबग हर फेस्टिवल में असारी से खाने को मिल जाएगी चिकन शाइटिन का एक कॉंबिनेशन है जिसके उपर पिगला हुआ पनीर, पामीगियाना, सौस डाला जाता है अगर आप उस्ट्रेलिया का च्रिप प्लाइट कर रहे हैं तो ये डिश जरूर टेस्ट कहीजेगा आपको बता दे दोस्तों कि बर्गर भी यहाँ पर बहुत पॉपलर है सबसे ज़ादा लोग यहाँ पर बर्गर खाना पसंद करते हैं बर्गर सिफ टामाटर प्यास या सलाद वाली सबजिया और बहुत सारी चीजों को डालकर नहीं बनाये जाते इसे टेस्टी बर्गर को बनाने के लिए और भी बहुत कुछ लगता है बर्गर को खाने के बाद आपका दूसरा कोई बर्गर खाने का बनी नहीं करेगा अगर दोस्तों आप इस देश में जा रहे हैं तो वो पांच जगह भी आपको बता देते हैं जहां आपको जरूर जारा चाहिए दोस्तों सिड्डी ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा शहर है और इसको एतिहासिक दुरश्टी से देखें तो ये काफी प्रसिद्ध शहर है सिड्डी घूबने के लिए हर साल लाखों की संख्या में परिटक आते हैं जिसमें काफी मात्रा में भारतियों की भीड़ भी है सिड्डी में आतिहासिक इमारते, खुबसूरत बगीचे, आकर्शत चर्च भी आपको दिख जाएंगे जिनें आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं दोस्तों मैलबर्ड, मैलबर्ड ऑस्ट्रेलिया के दक्षणी तट पर इस्तरिक शाददार ऑस्ट्रेलिया ही शहर है विक्टोरिया राज की राजधारी है, जनसंख्या के मामली में सिड्नी के बाद ये दूसरा सबसे बड़ा शहर भी है ये खुबसूरा शहर ऑस्ट्रेलिया का सांस्कृतिक केंद्र है, जिसे देश का सबसे जीवन तशहर माना जाता है आस्ट्रेलिया की सिड्नी और मैलबर्न में हमेशा से खुबसूरती के लिहाज से कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है आप मैलबर्न में मैलबर्न सिटी सेंटर जा सकते हैं आपको एक से बढ़कर एक मनुरंजक चीज़े मिलेंगे यहां की वाइड लाइफ पार्क और खुबसूरत एक्वीरियम भी आप भूल नहीं पाएंगे दोस्तो, New South Wales ऑस्ट्रेलिया की पूरी तर्ट पर इस्ते दे लिवस्ट्रेलिया बे लोग आ रूप से देखे जाने वाले इस्थानों में से एक है ये जगह अपने romance water activities से लेकर शांदार और crazy night life के लिए जानी जाती है New South Wales बेहदी खुबसूरश शहर है अगर आप Australia गूमने जा रहे हैं तो New South Wales जरूर गूमेगा Opera House Sydney का Opera House बेहदी attractive और शांदार परिटनिस्थ है दोस्तों यहाँ पर कई Bollywood movies की shooting भी हो चुकी है दिल चाहता है movie तो आपको याद ही होगी वो movie यही पर शूट हुई थी Selanio को backstage और friend दोनों में गूमने की इजाज़त है ये चारो और पानी से घिरा हुआ है जो परटकों को अपनी और attract करता है Victoria विक्टोरिया दक्षिणपूर्वी ऑस्ट्रेलिया का एक राज है जिसे ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक आबादी वाला राज कहते हैं यह जगा विकेशन मनाने के लिए बैस्ट है दोस्तों यह दर्शनी एस्थल होने के साथ साथ एक्टिविटी करने के लिए भी बहतरीन जगा है यह जगा उन लोगों के लिए भी सबसे खास और बेस्ट है जो कुछ अलग चाहते हैं आपका बजट कम है या जाधा आपको यहां हर तरह की चीज़े देखने को मिल जाएंगे आपको पसंद आया होगा आप आस्ट्रेलिया कब जा रहे हैं हमें जरूर बताएएगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा हमारे यूट्यूब चानल को भी सब्सक्राइब कीजेगा थैंक्स पर वाचिंग